दोस्तों, शाह साहब ने मुगलों को विलन बनाने पर चुप्पी तोड़ी है। अब इससे पहले कि आप गलतफहमी पाले, आपको बता दूं कि हम BJP के चाणक्य वाले Amit Shah जी की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि नसीरुद्दीन शाह की बात कर रहे हैं। दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री के दमदार, शानदार कलाकार और अपने गहराई भरे अभिनय के लिए जाने जाने वाले नसीरुद्दीन शाह साहब के बयान अक्सर देखिए राजनीति से भी दूर नहीं रहे हैं। राजनीतिक मामलों पर भी वो हमेशा बयान देते आए हैं और जब भी उन्होंने बयान दिया है तो वो सुर्खियों का पात्र बना ही बना है। ज्यादा विवादों में वो पड़ते दिखाई नहीं देते, मगर जब भी बोलते हैं तो उनकी बातें सुर्खियों का हिस्सा जरूर बन जाती है। एक बार फिर नसीर साहब बोल पड़े हैं, पर इस बार वो बोले हैं मुगलों पर। मुगलों पर भी कोई छोटी मोटी बात उन्होंने नहीं की है दोस्तों, बल्कि बहुत बड़ी बात उन्होंने कही है जिसकी चर्चा इस वक्त हर तरफ हो रही है। आखिरकार अब नसीर साहब ने क्या बोल दिया है ये आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. दोस्तों, नसीरुद्दीन शाह ने कहा है कि मुगल इस देश को लूटने नहीं आए थे और आपके मुताबिक अगर वो इतने खराब थे तो लाल किला गिरवा दीजिए, ताजमहल गिरवा दीजिए, कुतुब मीनार गिरवा दीजिए। ये बयान दिया है, इतना बड़ा बयान दिया है नसीरुद्दीन शाह ने। दोस्तों, नसीरुद्दीन शाह थोड़े समय पहले सुर्खियों में आए थे जब उनकी धर्मपत्नी ने कहा था कि मैं इन्हें किसी भी मामले पर बोलने से रोकती हूं क्योंकि कब क्या पता कौन घर पर पत्थर मारना शुरू कर दे। दरअसल देखिए, दिग्गज अभिनेता नसीरुद्दीन शाह की सीरीज आ रही है दोस्तों, जिसका नाम है ताज डिवाइडेड बाय ब्लड। इस सीरीज में वो सम्राट अकबर का रोल निभाएंगे, रोल प्ले करेंगे। अब इस वेब सीरीज का जो शो है दोस्तों, इसका प्रीमियर अगले महीने होने वाला है। इसी रिलीज के चलते एक इंटरव्यू में उन्होंने मुगलों पर बात की। उन्होंने क्या कुछ कहा, इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आपको वो खबर दिखा रहे हैं। उन्होंने कहा इस खबर के मुताबिक कि कुछ मुगल शासकों को जबरदस्ती विलन के तौर पर दिखाया जाता है। उन्होंने कहा कि मुगलों ने जो अच्छे काम किए हैं उन कामों को दरकिनार करके आक्रमणकारी के रूप में उनको देखा जाता है या दिखाया जाता है। नसीरुद्दीन शाह ने इस बात पर हैरानी जताई है दोस्तों। नसीरुद्दीन शाह ने इस इंटरव्यू में तैमूर और अकबर के बीच में फर्क भी बताया है और हंसते हुए फर्क बताया। उन्होंने कहा है कि मुझे तो सुनकर हंसी आती है कि लोग तैमूर और अकबर के बीच में फर्क नहीं बता पाते हैं, मुगलों और इन तमाम जितने भी शासक थे इन लोगों के बीच में फर्क नहीं बता पाते हैं। उन्होंने कहा लोग हत्यारे और आक्रमणकारी नादिर शाह से लेकर अकबर या तैमूर में फर्क नहीं बता पाते। ये वो लोग थे जो यहाँ लूटपाट करने आए थे, मुगल लूटने नहीं आए थे, वो इस जगह को घर बनाने आए थे और उन्होंने घर बनाया भी, उन्होंने ऐसा किया भी। उनके कंट्रीब्यूशन को कोई नकार नहीं नकार नहीं सकता, उनके योगदान को कोई नकार नहीं सकता। नसीर साहब का कहना है दोस्तों कि जो लोग बोलते हैं वो कुछ हद तक सही भी बोलते हैं। मुगलों को अपनी परंपराओं की कीमत पर ग्लोरीफाई किया गया, शायद ये सच भी है, लेकिन उनको विलन बनाने की जरूरत नहीं है इसके लिए।
अगर आप किसी चीज को लेकर उनको ग्लोरीफाई कर रहे हैं तो आपको उसके लिए उनको विलन बनाने की जरूरत नहीं है, ऐसा नसीरुद्दीन शाह ने कहा। उन्होंने कहा कि अगर जो भी उन्होंने किया है वो आपको इतना ही भयानक लगता है, वो आपको इतना ही भयावह लगता है, तो ताजमहल गिरवा दीजिए, लाल किला गिरवा दीजिए, कुतुब मीनार गिरवा दीजिए। हम लाल किले को पवित्र क्यों मानते हैं? ये तो मुगलों ने बनवाया है, फिर पवित्र क्यों मानते हैं? हमें उनकी वाहवाही करने की जरूरत नहीं है। ये नहीं कह रहा हूं कि उनकी वाहवाही कीजिए, लेकिन कम से कम उन्हें विलन भी तो ना बनाएं। यानी कुल मिलाकर दोस्तों नसीर साहब ने मुगलों को विलन के रूप में दिखाने वालों को आईना दिखाया है। जो भी अभी तक फिल्मों के जरिए, अपने बयानों के जरिए मुगल काल को लेकर हमेशा से ही थोड़े उखड़े उखड़े से नजर आए। आपने देखा भी होगा हमारे देश में कई ऐसे राज्य हैं जहां पर मुगलों द्वारा दिए गए नामों को मिटाने की कोशिश, मिटाने की कवायद जो है वो जारी है, जिनमें एक राज्य उत्तर प्रदेश भी है। और वहां तो कई ऐसे उदाहरण आपको देखने को मिल जाएंगे जहां मुगलों द्वारा दिए गए नाम को हटाकर वहां पर अभी इस वक्त नया नाम दिया गया है, और यही इसी वजह से दिया गया क्योंकि वो मुगलों द्वारा दिया गया नाम था, ऐसा उनका मानना है। और ये जो प्रथा है ये लगातार चलती आ रही है। देखिए, ये तो पक्का है कि नसीर साहब के इस पूरे बयान का विरोध करने वाले भी मैदान में उतरने के लिए बस आते ही होंगे। थोड़ी घड़ी रुकिए आप, बस घड़ी देखिए, थोड़े ही समय में वो चलकर आते ही होंगे और वो कूदेंगे इस पूरे विवादित मैदान में। लेकिन ऐसे भी कई लोग होंगे जो नसीर साहब के इस बयान का समर्थन भी करेंगे। अब नसीरुद्दीन शाह के इस बयान का आप कैसे समर्थन करते हैं? विरोध करने वालों में आप शामिल हैं या फिर आप उनसे सहमत होने वालों में शामिल हैं, ये तो आप ही बता पाएंगे दोस्तों। अब इस खबर पर आपकी राय क्या है ये भी आप ही बता पाएंगे, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।